दोस्तों, इस वीडियो में हम Assoonas और the moment के बारे में सीखेंगे। कभी कभी हमें ऐसे सेंटेंसेस को बोलना पड़ता है जैसे कि जैसे ही, ज्यों ही। सो ऐसे सेंटेंसेस को बनाने के लिए हम इनका उपयोग करते हैं। ये एक बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट है। तो चलिए हम इसे एग्जाम्पल्स के थ्रू समझ लेते हैं ताकि हमारा जो कॉन्सेप्ट है वो टोटली क्लियर हो जाए। और याद रखना, अत्याधिक हम इसका उपयोग सेंटेंस से पहले करते हैं। जैसे ही वो आया मैं चला गया। As soon as he came I left. The moment he came I left. So दोस्तों, आपने देखा कि इसका उपयोग हम कैसे सेंटेंस में करते हैं। चलिए कुछ और एग्जाम्पल्स के थ्रू इसे समझ लेते हैं। घर आ जाना, जैसे ही पापा चले जाएं। Come home the moment dad goes. दोस्तों, सो आप लोगों ने यहाँ पे देखा कि हम लोगों ने यहाँ पे सेंटेंस से पहले the moment का उपयोग किया है, क्योंकि यहाँ पे दो सेंटेंस हैं। पहले कम होम के घर आ जाना और उसके बाद दूसरा हमारा सेंटेंस है जैसे ही पापा चले जाएं। सो दोस्तों, जिस सेंटेंस में हम जैसे ही ज्यों ही का उपयोग करते हैं उस सेंटेंस से पहले हम the moment का यूज करते हैं। सो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। सो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।